Haryana at nine P news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से update. Indian Oil Corporation Limited IOCL की क्षेत्र से होकर गुजरने वाली तेल पाइपलाइन से फिर से तेल चोरी हो गया है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के सहायक प्रबंधक की शिकायत पर पुलिस ने विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। आईओसीएल की एक पाइपलाइन जो कि मथुरा से जालंधर जाती है, वह खरखुदा क्षेत्र के विभिन्न गाँवों से होकर गुजरती है। कंपनी की गश्त टीम जब मंडोरा के खेतों में मौके पर पहुँची तो वहाँ पर चोर को तेल को चोरी कर रहे थे, जो हड़बड़ाहट में अपनी टैंकर को मौके से भगाने लगे। लेकिन जल्दबाजी होने के कारण टैंकर कच्चे रास्ते पर खेतों में पलट गया और चोरी किया गया तेल भी खेत में ही बिखर गया, जिसके बाद चोर मौके से फरार हो गए। कंपनी के सहायक प्रबंधक अभिषेक का कहना है कि 11 दिसंबर को भी मंडोरा में उसी जगह पर पाइपलाइन से नोजल लगाकर तेल चोरी किया गया, जिसके पास ही अब एक नए सिरे से नोजल लगाकर तेल को चोरी किया जा रहा था। मामले की शिकायत पुलिस को देते हुए पाइपलाइन से नोजल हटाकर उसकी मरम्मत करने के काम में लगने वाले समय तक कंपनी की तरफ से पुलिस से सुरक्षा मांगी गई है। सहायक प्रबंधक का कहना है कि पाइपलाइन में तेल है, ज्वलनशील होने के चलते इसे इससे कभी भी दुर्घटना हो सकती है। शिकायत पर पुलिस ने विभिन्न धाराओं के तहत तेल चोरों के खिलाफ जहाँ मामला दर्ज कर लिया है, वहीं टैंकर को अपने कब्जे में लेकर जाँच शुरू कर दी है। गोपालपुर अंडरपास बनाने का आश्वासन, ग्रामीणों ने धरना किया समाप्त। अंडरपास नहीं बनाया तो फिर करेंगे विरोध। खरखुदा गोपालपुर बाईपास चौराहे पर अंडरपास बनाने की मांग को मंजूर करने का आश्वासन देते हुए नेशनल हाईवे परियोजना निदेशक हनुमंत सांगवान ने धरना स्थल पर पहुंचकर धरने को समाप्त कर दिया। उनके आश्वासन के बाद ग्रामीणों ने धरने को समाप्त कर दिया है। अंडरपास की मांग मंजूर होने के बाद ग्रामीणों ने खुशी का माहौल है। पिछले सप्ताह राज्यसभा सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में ग्रामीण national highway authority chairman Sukhbir Singh Sidhu से मिले थे। उन्होंने भी उचित कार्यवाही का आश्वासन दिया था, जिसके बाद गोपालपुर गाँव के ग्रामीणों को अंडरपास मंजूर करने होने की आशा हो गई थी। सोमवार को खरखुदा बाईपास पर नेशनल हाईवे अथॉरिटी परियोजना निदेशक हनुमंत सिंह सांगवान मौके पर पहुँचे और उन्होंने धरने पर बैठे ग्रामीणों से बातचीत की, जिसमें उन्होंने ग्रामीणों को आश्वासन दिया है कि गोपालपुर बाईपास चौराहे पर जो तीन बी नेशनल हाईवे पर अंडरपास बनाने की मांग है, उसे मंजूर कर लिया जाएगा, वह अंडरपास बनाया जाएगा। इस आश्वासन के बाद ग्रामीणों ने धरने को समाप्त कर दिया। इस मौके पर संदीप गोपालपुर, शक्ति, अमरजीत नंबरदार सहित विभिन्न ग्रामीण उपस्थित रहे।
भाई साहब, हमने गोपालपुर रोड बाईपास पर है ना तीन महीने से धरने बैठे हुए थे। गोपालपुर गाँव वासियों की और नए शहर वासियों की एक है ना बहुत ही ज़रूरी मांग थी कि ना गोपालपुर रोड पर एक अंडरपास बनाया जाए। और इस अंडरपास के लिए है ना आज परियोजना निदेशक सांगवान साहब ने आके है सभी ग्रामवासियों और शहरवासियों को आश्वासन दिया है कि आपका अंडरपास मंजूर हो गया है और उन्हीं के आश्वासन पर आज हमने धरना खत्म कर, कर रहे हैं। और पिछले हफ्ते हम राज्यसभा सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में एनएचआई चेयरमैन सुखबीर सिंह सिंधु से मिले थे और सुखबीर सिंह सिंधु चेयरमैन साहब ने हमें आश्वासन दिया था कि आपका अंडरपास हमें बन जाएगा। और आज परियोजना निदेशक सांगवान साहब ने आके सभी ग्रामवासियों को और शहरवासियों को ना ये आश्वासन दिया है कि आपका अंडरपास मंजूर हो गया है। इसलिए आज है ना सभी ग्रामवासियों और शहरवासियों में खुशी का माहौल है कि है ना जो नब्बे दिन से जो अपनी लगातार मांग कर रहे थे उनकी ये मांग पूरी हो गई। और साथ ही ग्रामवासियों ने ना और शहरवासियों ने बात कही कि अगर है ना कोई सरकार की तरफ से झूठा आश्वासन होगा तो हम दोबारा फिर धरने पर बैठेंगे और अपना अंडरपास है ना वो बनवाएंगे।
एक तरफ जहां गोपालपुर बाईपास चौराहे पर अंडरपास बनाने का आश्वासन मिला है, वहीं दूसरी तरफ थाना कलां बाईपास चौराहे पर अंडरपास की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया गया है। ग्रामीणों की मांग है कि खरखुदा को सीधा नरेला से जोड़ने वाला थाना कलां बाईपास है, जहां पर अंडरपास बनाना जरूरी है। जो अंडरपास नेशनल हाईवे द्वारा यहां पर बनाया जा रहा है, उसकी गहराई अधिक है। यहां पर भूजल स्तर ऊंचा होने के कारण इस गहरे अंडरपास में बारिश के दिनों में हमेशा पानी भरा रहेगा। जिस तरह से सोनीपत शनि मंदिर के पास अंडरपास में भारी समस्या रहती है, थाना कलां बाईपास चौराहे पर भी इसी तरह के अंडरपास में समस्या रहेगी। इस प्लान में अधिग्रहण भी होगा, जिसमें मकान टूटेंगे, जो सही नहीं है। इसलिए यहाँ पर सीधा अंडरपास बनाया जाना चाहिए ताकि किसी को किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।